Hey guys, welcome back to my channel, this is PrayerPlayer. तुम सबका है स्वागत। तो गाइस आज हम बात करेंगे, हमारे पास हैं तीन कूल न्यूज़ और काफ़ी इंटरेस्टिंग है यार, तो ज़रूर देखना एंड तक। और दो तो रिलेटेड है सिर्फ PS5 से ही, तो I guess काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं चीज़ें आगे और जाकर, तो ज़रूर देखना एंड तक ताकि तुम्हें सब कुछ पता लग जाए। गाइस आगे बढ़ने से पहले अगर तुम लोग नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखो, लाइक करो, कमेंट करो और अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखो, बहुत अच्छा लगता है। Thank you so much guys for everything. और सबसे पहले I would like to give shout out to these people जो कि हैं ये PrayerPlayer के मेंबर। Thank you यार, thank you so much Ajay भाई, thank you so much Pranay Salam भाई, thank you so much Sunil भाई, thank you everyone यार for being a PrayerPlayer member. This really means a lot guys, thank you so much. और गिव अवे बहुत जल्द होगा यार, आजकल थोड़ा टाइम नहीं मिल रहा है मुझे वीडियो या यूट्यूब पे काम करने का ड्यू टू माई प्रोफेशन, क्योंकि YouTube is not my main, so थोड़ा मैं वहाँ बिज़ी हूँ। बट जैसे मुझे टाइम मिला है आज, और अब थोड़ा मैं कोशिश करूँगा कि लाइव भी जाऊँ। एक महीना हो गया, एक महीने से लाइव नहीं गया हूँ, बट will do. सो यार अपनी वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले है ये इंटरेस्टिंग न्यूज़ कि Sony is now going to produce chips. Yup, Sony and TMC may team up to tackle global chip shortage. I guess ये काफ़ी सही न्यूज़ है और उनके लिए जिनको I guess PS5 अब तक नहीं मिला है, और ये uh, काम आएगा फ्यूचर के लिए, अभी के लिए नहीं। और ये सोनी और T S T S M C का जॉइंट क्रिएशन होगा, एक जॉइंट वेंचर होगा। और इसमें जो TSMC है, Taiwan semiconductor manufacturing company, would have majority shares, इनके पास 50% से ज़्यादा शेयर होंगे। और ये टोटल सेवन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट होगा जो कि काफ़ी ह्यूज है। और I guess uh, इसको फंडिंग करेगी, फंडिंग जो देगी वो जापान देगी, और ऑब्वियसली बात है सोनी जापान एक ही है यार। और uh, इसमें होगा क्या, सो यार they will make chips for cameras, cars and obviously PlayStation. और ये जो उनकी फैक्ट्री है ये uh, इनकी इफेक्ट जो चालू होगी, इनकी इफेक्टिव 2024 से चालू होगी। और I guess 2024 में हमें शायद हो सकता है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि हमें नया PlayStation PS5 Pro या PS5 Slim हमें देखने को मिले। और Sony is gearing up to tackle chip shortage for the future PlayStation. I guess ये काफ़ी कूल चीज़ है, ये लोग अभी से प्रिपेयर कर रहे हैं, क्योंकि अभी जो हमने रिसेंटली जो रीस्टॉक इशू फेस की वो I guess हमें दोबारा फेस ना करना पड़े, क्योंकि उसके लिए तैयारी करनी बहुत अच्छी चीज़ है। सो, अभी जो एनालिस्ट जो बोलते हैं, एनालिस्ट लोग ये कह रहे हैं कि 2023 तक चिप शॉर्टेज ये चल सकता है। और इस ये जो नया प्लांट है सोनी और TSMC का जो कॉपरेशन में जॉइंट वेंचर, और ये कह रहे हैं 2024 से चा, चालू होगा। सो I guess काफ़ी ये हेल्प करेगा और और सिर्फ सोनी को नहीं, सिर्फ ये AMD और एनवीडिया और एक्सबॉक्स को भी हेल्प करेगा, क्योंकि TSMC के जो कस्टमर्स हैं वो सिर्फ सोनी नहीं बहुत सारे हैं। सो, ये काफ़ी बड़ा इससे एक चेंज और इम्पैक्ट आएगा। और अब जो हमारे पास दूसरी न्यूज़ है वो काफ़ी I guess interesting news है। Jim Ryan is frustrated with PlayStation games because वो ज़्यादा लोग नहीं खेल पाते हैं। और ये न्यूज़ I guess मुझे थोड़ी सी अजीब भी लगी, बट ये काफ़ी फ्यूचरिस्टिक न्यूज़ है। और ये इन्होंने बोला है, एक इवेंट हुआ था।
और speaking in a keynote G I live London, एक की नोट में इन्होंने बोला है और इन्होंने बोला है कि ये चाहते हैं कि इनके गेम्स जो हैं ये 100 मिलियन या 200 मिलियन लोग खेलें। और पर्सनली मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये पॉसिबल है, बट होने को कुछ भी हो सकता है, but personally I don't think कि ये कभी पॉसिबल होगा। और जिम रायन ने बोला है कि वो चाहते हैं कि गेम्स को जो पॉपुलैरिटी मिले वो एज़ कंपेयर टू मतलब सेम मिले मूवीज़ और म्यूज़िक को जो मिलती है वही सेम चीज़ मिले और गेम्स को भी। और मुझे नहीं लगता पर्सनली ऐसा होगा, क्योंकि यार देखो म्यूज़िक और मूवीज़ एक अलग जॉनर है, उसको कंपेयर करना गेम से बिल्कुल ही गलत चीज़ है और वो कभी कंपेयर आप कर भी नहीं सकते। क्योंकि अगर आप देखो आपके घर में आ, सारे लोग मूवीज़ देखते होंगे बट सारे लोग गेम्स नहीं खेलते होंगे। सो गेम्स बहुत कम लोग खेलते हैं, तो गेम्स को मूवीज़ से कंपेयर करना आई डोंट थिंक कि इट विल वर्क. बट ये इनका ड्रीम है जिम रायन का। और uh, अभी इन्होंने बोला है कि अभी इनके जो करंट जो including P S four and P S five जो टोटल बीस मिलियन लोग खेलते हैं, और ही वांट्स मतलब इनका ड्रीम है कि सौ से दो सौ मिलियन लोग खेलें। और लेट्स सी, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। और uh, इसमें यह भी जैसा इनके स्टेटमेंट से ये बोला गया है इस आर्टिकल में भी कि मुझे लगता है कि आने वाले और भी गेम्स शायद पीसी या दूसरे कंसोल्स पे भी आ सकते हैं। So let's see in case इस स्टेटमेंट का यही मतलब है, क्योंकि जब ज़्यादा लोग खेलेंगे तो it means bigger profit and bigger margin. So I guess it's good to dream big. Let's see क्या होता है। और यार अब बात करेंगे हमारी थर्ड न्यूज़ जो कि है साइबर पंक से रिलेटेड। आई गेस काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। Cyberpunk is a free next gen game और अगर आपके पास साइबर पंक है so it will not cost a single dollar और आपको फ्री में मिलेगा अपग्रेड। और आई गेस ये काफ़ी कूल चीज़ है और ये PlayStation को समझनी चाहिए, क्योंकि PlayStation ऐसा नहीं करता है और ये समझना चाहिए। बट लेट्स सी क्या होता है। और आई गेस ये सी डी पी आर ने काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव लिया है, क्योंकि हमने रिसेंटली देखे हैं सारे गेम्स को अपग्रेड करने के लिए हमें कुछ कॉस्ट पे करनी पड़ी है, चाहे भले ही वो पाँच डॉलर हो या दस डॉलर, बट पे करनी पड़ी है, चाहे वो घोस्ट ऑफ टुशीमा हो, चाहे वो डेथ स्ट्रैंडिंग हो, चाहे वो सो, ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव अगर आपके पास साइबर पंक है तो it will be a free upgrade for P S five and Xbox Series X versions. So यार बताओ ये वीडियो कैसी लगी। और ये फेस कैम मैं नहीं कर पाया क्योंकि मेरे डी एस एल आर में कुछ इशू है, मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगा। सो शायद लगेंगे तीन चार पाँच दिन और uh, मुझे मैं उसे फ़िक्स करने में लगा हूँ और जैसे ही फिक्स हो जाएगी मेरा फेस कैम मैं वापस आ जाऊँगा। ऐसा नहीं है कि मैं अपना चेहरा छुपा रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। So I will be back guys, और अब लाइव भी करेंगे बहुत जल्द क्योंकि थोड़ा सा क्रंच था टाइम का ड्यू टू माई प्रोफेशन, क्योंकि मेरी यहाँ से कुछ खास अर्निंग नहीं है, मुझे पैसे नहीं मिलते हैं। So thank you so much guys. बताओ कैसा लगा, अपना सपोर्ट ऐसे बनाए रखो, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अपना प्लीज़ ख्याल रखें और बताओ तुम्हें मेरा सिर्फ आवाज़ सुन के कैसा लगा, because face cam is missing. Bye bye, have a great day guys.